प्रिय छात्रों, आज कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं का रिजल्ट आ चुका है और जो छात्र पास हो गए हैं उनको अगली कक्षा में जाने के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ। एवं बच्चों, कई बार देखा गया है कि नंबर बहत्तर के सत्ताईस लिख दिए जाते हैं, इक्यासी के अठारह लिख दिए जाते हैं। ऐसा एक बार नहीं, कई बार हुआ है। तो प्रिय छात्रों, तो जो छात्र पुनर्मूल्यांकन या रिवैल्यूएशन, जिसे रिवैल्यूएशन कहते हैं, पुनर्मूल्यांकन हिंदी में कहते हैं, वो कराना चाहते हैं तो सिर्फ आपको पाँच दिन का टाइम दिया गया है। आप पाँच दिवस में अपने स्कूल में एक आवेदन लिखेंगे। अब ऐसे किसी के नंबर अठारह हैं, हो सकता है उसके नंबर इक्यासी हो, उसकी supplementary आ गई है, तो वो छात्र क्या करे, वो छात्र क्या करे, तो इस भाषा को, भाषा के साथ साथ हम आपको समझाते चलते हैं। तो सभी जिला अधिकारी जो हैं, जिन्हें डीईओ बोलते हैं, तो उन्होंने सभी प्राचार्यों को ऐसा लेटर भेज दिया है, सभी प्राचार्यों को ऐसा लेटर भेज दिया है। इसमें विषय में क्या कहा गया है, कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं की वार्षिक परीक्षा के परीक्षा परिणाम उपरांत पुनर्गणना एवं पूरक परीक्षा विषयक। ठीक है, तो फिर क्या है, उपरोक्त विषय अंतर्गत संदर्भित पत्र के पृष्ठ क्रमांक इक्कीस बिंदु क्रमांक नौ के अनुसार अंकों की पुनर्गणना का शुल्क रुपये पच्चीस है। यहाँ पर आपको ध्यान देना, जिस किसी की supplementary एक विषय में आई है तो अंकों की पुनर्गणना हेतु, रिवैल्यूएशन हेतु पच्चीस रुपये लगेंगे एक विषय के। दो विषय हैं तो पचास रुपये लगेंगे। फिर क्या करे वो छात्र, प्रति विषय प्रति छात्र की दर से परीक्षा परिणाम घोषित होने के पाँच दिवस तक, सोचो आज रिजल्ट आ गया आपका तीस तारीख को, पाँच दिन मिले हैं आपको, तो वो क्या करे, एक आवेदन लिखे, एक आवेदन लिखे, ठीक है, और वो <clears throat> छात्र क्या करे, आवेदन लिख करके, और एक विषय में है तो पच्चीस रुपये, दो विषय में है supplementary तो पचास रुपये, अपने स्कूल में जमा करें वो छात्र, ठीक है, अपने स्कूल में जा जमा करेगा वो छात्र आवेदन और रुपए, और स्कूल वाले जो हैं सबकी सूची बना करके, सबकी सूची बना करके क्या है, उनका जो हेड सेंटर है, जो समन्वयक संस्था है, जिन्होंने कॉपी कलेक्ट की थी और कॉपियाँ चेक करवाई थी, तो वो अब ग्वालियर की बात करें तो वो ग्वालियर स्कूल है आपका क्रमांक एक, जिसे एक्सीलेंस स्कूल भी कहते हैं, ठीक है। तो सभी ग्वालियर ज़िले के जो स्कूल हैं तो वो उत्कृष्ट विद्यालय क्रमांक एक में वो सभी छात्रों की सूची और रुपए जमा कर देंगे, ठीक है। तो प्रिय छात्रों, अभी सिर्फ पुनर्मूल्यांकन का ये आदेश आया है तो कुछ नहीं बिगड़ रहा है आपका। पच्चीस रुपये में कई बार, एक बार नहीं कई बार बोर्ड परीक्षाओं में भी, ये भी बोर्ड परीक्षा है, बच्चे के नंबर जल्दी जल्दी में अधिक के कम लिख दिए जाते हैं। उसने नज़र देखी कि बयासी नंबर हैं, उसने यहाँ कॉपी में जो अंक पत्रक होता है उसमें चढ़ा दिए अट्ठाईस। इस तरह की गलतियाँ कई बार देखने को मिलती हैं। अगर आपको विश्वास है कि आपके अंक अच्छे आए हैं, जैसे उदाहरण दें आपको, अभी बारहवीं बायोलॉजी में फिजिक्स में बहुत छात्रों की supplementary आई है और नंबर किसी के तेरह हैं, हो सकता है उसके इकतीस हो, इकतीस के उसने जल्दी में तेरह लिख दिए, इकतीस में वो पास हो जाता है और वो तेरह में वो फेल हो गया है। तो प्रिय छात्रों, कुछ नहीं होता है, थोड़े बहुत रुपयों से आप आवेदन लिख दीजिए, अपने स्कूल में जमा कर दीजिए, आपकी किस्मत अच्छी है तो आप पास हो जाएंगे। प्रिय छात्रों, आपको और कोई चाहिए आवेदन पत्र आपको लिखना नहीं आ रहा तो आप कमेंट करें, हम दूसरे वीडियो में आपको आवेदन पत्र कैसे लिखा जाता है वो बता देंगे आपको। प्रिय छात्रों, आप स्वस्थ रहो, खुश रहो, चिंता मत करो, सब कुछ अच्छा होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।